मेरा नमें जेक्षिन मां और आज हम करने वाल हैं ऑनर बैंड 4 का रिवीवू और ऑनर बैंड 3 के बाद काफी ऐसे से फीचर्स से जो कि अनर बैंड 4 अन लोगों ने जो है वो शामिल नहीं करें जैसे कि GPS tracking जो कि Honor Band 3 में आपको देखने को मिल जाती है वो इस वाले बैंड में आपको देखने को नहीं मिलती है हाले कि इस वाले बैंड के अंदर आपको Color Display जो है वो देखने को मिल जाती है जो कि आपको Honor Band 3 में जो है वो देखने को नहीं मिलती है अगर ऑनर बैंट 3 के बात भी नहीं करूँ में तो एमाइबंट 3 के अंदर भी आपको कलर डिस्प्ले देखने को नहीं मिलती है जैसे कि अब देख सकते हो यह मेरे हाथ मेरे हाथ मेरे हाथ में ऑनर बैंट 3 है और इन दोनों केए अंध्र मेन डिफेरेंस यही है कि इसके इंदर तो पिडिस्प्ले नहीं आती हाज इसके अंधर इसके को किल एदा आती है किल वेटे विश्या दे देता है किलेग यह रहा फ 你ए अंध charged क्या फ्रीग करेंच आपको प्रेमियम लगते हैं अगर किसी और फिटनेस बैंड से कंपेर करो तो थात्मा को यहां पर नीचे चार्जिंग क्रेडल के दो स्पॉट्स भी देखने को मिलते हैं इसको आपको बार बार निकालने के ज़रूत नहीं पड़ती इसके फ्रेम में से यहां पर आप इसको नॉर्मली ऐसी क्रेडल के ओपर से चार्ज लगा सकते हो वह क्रेडल जो है वह मैगनेटिक नहीं है वह माइकर यस्भी 2.0 से काम करता है लेकिन एवेंट्शली वह एक बर घुसने के बाद आपको याद बीन लगा किसके अंदर कॉंसी वाय लगी हो एक तरीके सब सब्सक् सब्सक्राइब की है लग बग दो दिन में चार्ज करी लेता हूं तो फिर मेरे लिए विन-विन सुच्वेशन ही है अगर मैं बैंड की बात करूं तो बैंड की क्वालिटी काफी ज़दा अच्छी है यहां पर आपको एक कर्वड गोरेला ग्लास देखने को मिलता है और उ अगर इसको देखोगे नहीं एक दो गहने के बाद आप अगर इसको देखोगे नहीं एक दो घंटे दो आप भूल जाओगे कि आपके हाथ पर वी जो है वो कुछ लगा हुआ है और इसके अंदर कोई भी डॉट अला मेकैनिजम नहीं आथा जो कि इसके नॉर्मल घड़ी क इस ट्रैप जैसा एक बिल्कुल मतलब शांदर वाला जो है बकल मेकैनिजम आता है तो यह काफी दा सही लगता है आपको कहीं भी गिरने वरेने का दर नहीं रहेगा और काफी दा सही लगता है जो यह जेस्चर यह भी काफी दर शांदर तरिके से काम करता है और नॉर्मल यह भी अपको अगरा जैस्चर अगर देखते हो तो बहुत जादा तेस जो है उग्वाट खुल जाता है लेकिन इसका नहीं हो तो बिल्कुल ग्रेटेंट से बज़ादा सव्ट इसको खोलता है अपने डिस्पले को तो यह काफी दा अच्छी लगती है अगर नहीं बात कर स्वाइब करता है जो कि ब्लू कर में है और आपको हार्टेट सेंसर दिखाता है जो कि रैड कलर मैं जैसे कि अब देख सकते हो में कलर स्पैसिविकली मैंशन कर रहा हूं कि इन लोग ने हर एक चीज जो है वह अलग-अलग कलर में डाल रखी है ताकि आपको पता पड़ता होग दूसर दूसर बशसे खाषाइब करसकर सकते होぎारे में स्मार्थ मेंन के बनान को पावर ऑफ कर सकते हूं और आपको मिल जाती है और अगर रीचे कर सकते हैं आपनी लूप चलू करते था इवेंशली तो उसका कुछ फाइदा नहीं है अगर बार बार गोल को माते रोगे तो क्या फाइदा होता है अगर बात करें से कंपैनियन एप की तो एक बर कनेट करने के बाद यह आटमेटिकली जो है वो चाइनी से चीजें देख सकते हो कि आप कितने स्टेप चले हो कितने कारी बन हो चुकी है कितने डिस्टेंस आप चल लिए हो और यहाँ पर हुआवे टू स्लीप भी आपको देखने को मिलती है जो कि ना तो सिर्फ आपकी एक्कुरेट स्लीप ट्रैकिंग करती है लेकिन साथ यसाथ मैंने वाले वीज़ों कर दिया है बंद यहाँ आपको एक्टिविटी रिमाइंटर भी देखने को मिलता है कि आपको लगातार हिलते हो यार अपना शदीर हिलाओ कुम करन अमद बन जाओ और यहाँ आपको कंटिनस हार्ट रेड मॉनिटरिंग का उप्शन में मिलता है इस मिलता है Bluetooth disconnection reminder में मिलता है मैंने बिसको बंद कर रखा क्योंकि लगातार मैंने फोन को कहीं नहीं चोड़ता हूं कहीं भी जाओ तो फिर इत्रुन टुन करता रहता है अपने फोन से इस फर्मवेर को अपनी बैंड के ट्रांसवर करने में और उसके बाद उसको अपडेट कर बाया है उसकी जो लिंक है मैंने डिस्क्रिशन में दे रखी है और यह वाली वीडियो जो है वो गेर बैस के वज़ा से ही पॉसिबल हो पाई है तो मैंने जो डिस्क्रिशन लिंग कि आपको यह खरीदा हूं में आराम से बैंड को एमाई बैंड 3 के ओर जो है वो और इवेंशली इसके अंडर आता है लेकिन फिर भी काफी ज़दा शांदर कॉम्पिटिशन है अभी के अभी के फिटनेस बैंड के अंदर और आम से को किसी को भी रिकमेंड कर सकता हूं जिसका जो बजट है वो तीन से चार हजा है आल हूब आपको यह वीडियो पसंद आ अजा अजा है वह थेमला